मैं सवाल पर जाऊँ उससे पहले आपको इस मैप को मैं समझाता हूँ, क्योंकि ये मैप समझना भी आपके लिए ज़रूरी है, ठीक है ना। देखेंगे साथियों, ये मैप जो है ये दुनिया का मैप है, हाँ, वर्ल्ड मैप है ये। और ये आज मैं कला की क्लास में आपको मैप क्यों दिखा रहा हूँ उसको मैं आपको बताऊंगा कि क्यों दिखा रहा हूँ। आप देखते हो कई लोग कंफ्यूज रहते हैं कि पाश्चात्य कला, भारतीय कला, पूर्वी कला, पश्चिमी कला, ये क्या होता है। थोड़ा सा उसके डिवीजन को समझ लीजिए कि ये है क्या। तो देखेंगे साथियों, ये दुनिया का मैप है और अगर आप कॉन्टिनेंट के वाइज आप देखेंगे तो इसको पहले इसकी दिशा को आप समझिए कि जो प्लेन होता है उसकी दिशा क्या होती है। तो ये अगर मैं लाइन खींचूं तो ये आपका दाहिने तरफ क्या होता है, पूरब होता है, और बाएं तरफ क्या होता है, पश्चिम होता है। अगर ऊपर आप देखेंगे तो ये क्या होता है, उत्तर होता है, और नीचे क्या होता है, दक्षिण होता है। आप जब साथियों कला को पढ़ते हैं ना तो पश्चिमी कला एक जो है लिख करके आता है, पाश्चात्य कला, पाश्चात्य कहें या पश्चिमी कहें या उसको Western आर्ट भी कहा जाता है। तो उसका अर्थ क्या है, Western आर्ट। तो Western आर्ट आप पढ़ने जा रहे हैं तो पहले समझिए कि Western आर्ट में कौन-कौन सी कला आएगी, पहले उसको समझ लीजिए आप। और Western आर्ट के अलावा जो कला है, जो पूर्वी कला है, उसमें कौन-कौन सी कला आएगी। तो आप देखते हैं अभी तक जो हमने चर्चा किया वो किसके बारे में चर्चा किया, हाँ, हमारी जो अधिकतर चर्चा हुई वो किस पर हुई, जो भारतीय कला है, जो भारतीय कला इतिहास है उस पर हमने चर्चा किया। तो अपना प्यारा भारत कहाँ पर है, ये आप देख पा रहे हैं मैप में, ये है अपना प्यारा भारत, ठीक है ना, ये है अपना प्यारा भारत, ये आप देख पा रहे हैं। इसके बगल में परेशान पाकिस्तान है, ये चाइना है, और ये आपका ऑस्ट्रेलिया है, और ये छोटे-छोटे जो है देश आपको यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। तो हमने जो अभी कला की चर्चा की है वो भारत की है। अब अगर आप इस वर्ल्ड मैप को देखेंगे तो भारत की स्थिति कहाँ पर है, ये पूरब में आपको भारत देखने को मिल रहा है। तो जो चाइना की कला है, चाहे वो जापान की कला हो, ठीक है ना, जापान की कला हो, या आप अगर रूस की भी कला देखेंगे तो रूस की कला, ये सब कलाएं जो हैं ये पूर्वी कला है। ये सब कलाएं क्या हैं, ये सब पूर्वी कला है। जैसे यहाँ पर आप भारत की कला को देख रहे हैं, ये भी पूर्वी कला का ही हिस्सा है। अब जब आप जाते हैं पाश्चात्य कला में, तो पाश्चात्य कला में आपको कहां-कहां की कला देखनी है। जैसे आप देखते हैं ये क्या है, ये आपका अमेरिका है, और ये कौन सी अमेरिका है, ये आपका नॉर्थ अमेरिका है, और नीचे क्या है, साउथ अमेरिका यानी कि दक्षिण अमेरिका है। ये क्या है, दक्षिण अमेरिका है, ठीक है ना। तो अगर आप पाश्चात्य कला की बात करेंगे तो चाहे अमेरिका की कला हो या यहां से जब आप देखेंगे तो यहां से ये अफ्रीका वाला पूरा पार्ट, और ये है आपका यूरोप, ये है आपका यूरोप। तो एक तो यूरोपीय कला भी लिखा लिख करके आपके सामने आता है, यूरोपीय कला।
और इन्हीं शब्दों में आप घूम जाते हैं, इन्हीं शब्दों में आप घूम जाते हैं कि इसका मतलब क्या है। देखिए, पाश्चात्य कला के अंतर्गत अमेरिका की कला, वो चाहे दक्षिणी अमेरिका हो या उत्तरी अमेरिका हो, उसकी कला आएगी। इनफैक्ट जो ये अफ्रीकी कला है, ये भी आपकी पाश्चात्य कला के अंतर्गत ही आएगी। और जो आपका ये वाला कला है, यानी कि यूरोप वाला कला है, ये भी आपका पाश्चात्य कला के अंतर्गत ही आएगा। तो यूरोपीय कला बराबर पाश्चात्य कला नहीं होता है, पाश्चात्य कला के अंतर्गत यूरोपीय कला आती है। और चूंकि आपके एग्जाम में, आपके एग्जाम में या जितने भी कला के एग्जाम होते हैं, यूरोपीय कला को ज़्यादा पूछा जाता है। तो कई बार विद्यार्थी और अध्यापक ये त्रुटि करते हैं कहने में, यूरोपीय कला को ही पाश्चात्य कला कह देते हैं, जबकि ये ठीक नहीं है, ठीक है ना, ये ठीक नहीं है। तो जो यूरोपीय कला है वो पाश्चात्य कला का हिस्सा है, वो पाश्चात्य कला का हिस्सा है। और आपको जो पढ़ना है वो बेसिकली यूरोपीय कला को ही पढ़ना है। थोड़ा बहुत जो है अमेरिका की कला को आप पढ़ते हैं, जो आधुनिक पाश्चात्य है उसमें आप पढ़ेंगे, लेकिन जो आपको मुख्यतः पढ़ना है वो यूरोपीय कला को पढ़ना है। और ये क्या है, पाश्चात्य कला का हिस्सा है। तो जो पश्चिम में कला है वो पाश्चात्य कला, ठीक, कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। दिशाओं को भी समझिए, आपके दिमाग में मैप होना चाहिए कि हम कहाँ की कला को पढ़ रहे हैं, तो थोड़ा सा चीजें आसान होंगी। देखिए, जो बीएड और बीटीसी किए हुए हमारे साथीगण होंगे वो इस चीज़ को समझते होंगे कि जब उनको प्रशिक्षण दिया जाता है तो बच्चों को कैसे पढ़ाना है, और उसमें प्रशिक्षण में सिखाया जाता है कि आप चित्रों के माध्यम से ज़्यादा समझाइए, क्योंकि जो आपका दिमाग है ना वो चित्रों को पहचानता है। वो ना तो आवाज़ को स्टोर करता है ना शब्द को स्टोर करता है, वो केवल और केवल इमेज को स्टोर करता है। तो जितना आप चित्रों के माध्यम से चीज़ों को समझेंगे उतना आपका जो है चीज़ क्लियर होगा। तो ये आपने देखा, तो जितनी भी कला है अफ्रीका के इस तरफ वाली यानी कि दाहिने तरफ वाली, ये सब पूर्वी कलाएं हैं। जिससे आप देखते हैं जापानी वास, जापानी वास देखते हैं जिससे अवनींद्रनाथ टैगोर ने ही सीखा था। आप चीनी कला को देखते हैं, चीनी सड़क के बारे में भी देखते हैं। आप भारतीय कला को देखते हैं, आप रशियन कला को देखते हैं, तो ये सब कलाएं क्या हैं, ये पूर्वी कलाएं हैं। और जब आप देखेंगे कहाँ की, स्पेन की कला, फ्रांस की कला, इंग्लैंड की कला, अमेरिका की कला, साउथ अमेरिका की कला, अफ्रीका की कला, तो ये सब पाश्चात्य कला का हिस्सा बनेंगी, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो क्लास को स्टार्ट करने से पहले ये भूमिका देना बहुत जरूरी था। अब देखेंगे आज का पहला सवाल, सबसे प्राचीन प्रागैतिहासिक चित्र कहाँ से प्राप्त होता है? सबसे प्राचीन प्रागैतिहासिक चित्र कहाँ से प्राप्त होता है? अल्तामीरा से, ग्रेटी चौबेद से, या इंडोनेशिया से, या लास्को से? सवाल क्या है, सबसे प्राचीन प्रागैतिहासिक चित्र कहाँ से प्राप्त होता है? सबसे प्राचीन प्रागैतिहासिक चित्र कहाँ से प्राप्त होता है? अल्तामीरा से, ग्रेटी चावेज से, या इंडोनेशिया से, या लास्को से?
अधिकतर लोगों का आंसर गलत है। लोग आंसर क्या दे रहे हैं? अल्तामीरा, जबकि ये आंसर सही नहीं है। अब बताइए आप लोग, इन तीन विकल्पों में से क्या सही होगा? अल्टामीरा पहले माना जाता था कि हाँ सबसे प्राचीन चित्र यहीं से प्राप्त हुए हैं, लेकिन ये ठीक नहीं है। जब बाद में आगे और रिसर्च हुआ तो ये चीजें बदल गई। हाँ, अब लोगों के आंसर चेंज हो रहे हैं। अभी तक ये आंसर आ रहा था, अब डीडी आ रहा है। ये भी गलत है, ऑप्शन डी भी गलत है, और आसान कर दिया आप लोगों के लिए। ऑप्शन डी भी गलत है, लास्को नहीं होगा, लास्को भी नहीं होगा। तो सबसे प्राचीन प्रागैतिहासिक चित्र कहाँ से प्राप्त हुआ? साथियों, जब तक एक तो इंडोनेशिया में जो एक गुफा से चित्र प्राप्त हुआ है, जब तक इसके बारे में जानकारी नहीं था और इस जानकारी नहीं था, तब तक यह माना जाता था कि अल्तामीरा से जो चित्र प्राप्त हुए हैं ये क्या है, सबसे प्राचीन चित्र है। ये सबसे प्राचीन चित्र है क्योंकि ये 12000 ईसा पूर्व के चित्र जो है, अधिकतर चित्र आपको 12000 ईसा पूर्व के मिलते हैं अल्टामीरा में। तो ऐसी मान्यता थी कि ये जो चित्र हैं ये सबसे प्राचीन है। लेकिन बाद में फ्रांस का एक स्थल है ग्रेटे चौबेत, यहाँ से जो चित्र प्राप्त हुआ इसका जो कालखंड है वो बत्तीस हजार ईसा पूर्व है। क्या है? बत्तीस हजार ईसा पूर्व है। तो उसके बाद में इसकी जानकारी मिलती है, तो ये कहा गया कि भैया ऐसा है, सबसे पुराने चित्र यहीं के हैं। लेकिन आप जानते हैं कि रिसर्च होते रहते हैं, खोज होते रहते हैं। नया खोज क्या हो गया, 2014 में एक नई जानकारी मिली कि जो इंडोनेशिया से चित्र प्राप्त हुए हैं ये पैंतीस हजार ईसा पूर्व के हैं। पैंतीस हजार ईसा पूर्व के हैं। पैंतीस हजार ईसा पूर्व के हैं। क्या है? पैंतीस हजार ईसा पूर्व के हैं। तो अभी वर्तमान में जो जानकारी है वो क्या है कि जो इंडोनेशिया से चित्र प्राप्त हुए हैं ये सबसे प्राचीन चित्र हैं, जो इंडोनेशिया से प्राप्त हुए हैं। हाँ, सबसे जो प्राचीन चित्र प्राप्त हुए हैं वो इंडोनेशिया से ही प्राप्त हुए हैं। अब अगर विकल्प में ये सब एक साथ आते हैं तो आपको इंडोनेशिया ही लगाना है। हाँ, अगर विकल्प में ये दोनों आपको नहीं मिलते हैं तो अल्तामीरा सही होगा। तो अल्तामीरा के जो चित्र प्राप्त हुए हैं ये 12000 ईसा पूर्व के आसपास के हैं, 12000 ईसा पूर्व के आसपास के हैं। और ये जो आपको प्राप्त हुए बत्तीस हजार ईसा पूर्व के, इंडोनेशिया से जो प्राप्त हुए हैं जिसकी खोज 2014 में हुई है, ये पैंतीस हजार ईसा पूर्व के हैं। ठीक है ना।
आगे बढ़ते हैं साथियों। यूरोपीय प्रागैतिहासिक कला की विषय वस्तु है। यूरोपीय प्रागैतिहासिक कला की विषय वस्तु है। आखेट, धार्मिक कर्म का ईसाई धर्म या ईसा मसीह। यूरोपीय प्रागैतिहासिक कला का विषय वस्तु है। तो प्रागैतिहासिक कला वो चाहे यूरोप की हो या भारत की हो, पूरी दुनिया की जो प्रागैतिहासिक कला है, चूँकि इंसान के जो है साथ ही कला भी जुड़ जाती है। इंसान का जो स्वभाव है वो कला का ही है, वो कला को कला का पोषक रहा है शुरुआत से ही। तो जैसा उसका जनजीवन होगा उसी के अनुसार वो अपना कला दिखाएगा। तो चूँकि प्रागैतिहासिक जो मानव है वो खाने के लिए जानवरों को मारता है, पीटता है, उनसे अपना भोजन इकट्ठा करता है, तो चाहे भारतीय प्रागैतिहासिक कला हो या यूरोपीय प्रागैतिहासिक कला हो या संपूर्ण पाश्चात्य कला का प्रागैतिहासिक कालखंड हो, वहाँ पर जो विषय वस्तु आपको देखने को मिलेगा वो आखेट ही देखने को मिलेगा। तो कंफ्यूज आपको नहीं होना है। आखेट के ही चित्रण आपको शुरुआत में भारत में प्रागैतिहासिक कला में देखने को मिलेंगे, यूरोपीय प्रागैतिहासिक कला में देखने को मिलेंगे, चाहे स्पेन की अल्टामीरा हो, पिंडाल की गुफा हो या फ्रांस में जो लास्को की गुफा है, इन सभी गुफाओं में आपको जो भी चित्र प्राप्त होते हैं साथियों वो आखेट से संबंधित है। किससे? आखेट से संबंधित हैं। यूरोपीय प्रागैतिहासिक कला में किन रंगों का प्रयोग हुआ है? यूरोपीय प्रागैतिहासिक कला में किन रंगों का प्रयोग हुआ है? गेरू, चूना, कोयला या उपयुक्त में से सभी। तो साथियों सही क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी यहाँ पर सही हो जाएगा, उपयुक्त सभी। जिससे आपने देखा था कि जो भारतीय प्रागैतिहासिक कला है वहाँ पर आपको प्रकृति प्रदत्त रंग ही देखने को मिले थे, जैसे गेरू। तो गेरू जो है लाल रंग के रूप में, गेरू जो है लाल रंग के रूप में, चूना सफेद रंग के रूप में, ठीक है ना, चूना सफेद रंग के रूप में, कोयला, कोयला काले रंग के रूप में, और पीली मिट्टी, पीली मिट्टी साथियों इसका भी उपयोग हुआ है पीले रंग के रूप में, पीले रंग के रूप में पीली मिट्टी का उपयोग हुआ है, ठीक है ना, पीले रंग के रूप में पीली मिट्टी, पीली मिट्टी का उपयोग किया गया है। तो इसीलिए यहाँ पर ऑप्शन डी सही हो जाएगा, उपयुक्त सभी। तो इन सभी रंगों का प्रयोग आपको देखने को मिलता है। इसका मतलब कि वो प्रागैतिहासिक मानव चाहे जहाँ का हो, वो किससे, अब एशियन पेंट तो था नहीं उनके टाइम पर कि पेंटिंग कर देते, था तो वही चूना गेरू, तो उसी का उन लोगों ने प्रयोग किया। आगे बढ़ते हैं साथियों। हेनरी ब्रुअल ने यूरोपीय प्रागैतिहासिक कला विकास को कितने वर्गों में बांटा है? हेनरी ब्रुअल ने प्रागैतिहासिक कला विकास को कितने वर्गों में बांटा है?
हेनरी ब्रुएल ने प्रागैतिहासिक या यूरोपीय प्रागैतिहासिक कला विकास को कितने वर्गों में बांटा है? तीन, दो, चार या पाँच? अब ये जो हेनरी ब्रुएल साहब हैं, इन्होंने प्रागैतिहासिक कला पर बहुत काम किया है। जो पाश्चात्य प्रागैतिहासिक कला है, उस पर इन्होंने बहुत काम किया है। तो इन्होंने कालखंड के हिसाब से उसका वर्गीकरण किया है। कालखंड के हिसाब से इसका वर्गीकरण किया है। बिल्कुल। तो इन्होंने इसका दो वर्गीकरण किया है, दो वर्गीकरण किया है। और दोनों वर्गीकरण क्या है साथियों? आगे देखेंगे आप यहाँ पर आर्किनेशियन पेरीगार्दियन युग। आरिग्नेशियन पेरीगार्दियन युग। और इस युग को इन्होंने बताया कि तीस हज़ार बीसी से लेकर के बीस हज़ार बीसी तक रहा है। तीस हज़ार बीसी से लेकर के बीस हज़ार बीसी तक रहा है। और जो मोगदेलिनियन युग है, मोगदेलिनियन युग है, ये बीस हज़ार से लेकर के दस हज़ार बीसी के बीच में है। अब अगर सवाल कभी आपसे पूछ ले कि जो अल्तामीरा के चित्र बने हैं वो अधिकतर किस युग में बने हैं, तो आप क्या बताएँगे? वो क्या हो जाएँगे? मोगदेलिनियन युग के हो जाएँगे, क्योंकि जो अल्तामीरा के चित्र हैं वो अधिकतर बारह हजार बीसी के आसपास बने हैं, तो वो इसी कालखंड में आ जाएँगे। तो हेनरी ब्रुएल ने दो वर्गीकरण किया, ठीक है ना, दो वर्गीकरण किया। अगला सवाल देखेंगे, फ्रैंको या फ्रांको कैटाब्रियन क्षेत्र में सम्मिलित है। ये फ्रैंको भी आपको लिखा हुआ मिलेगा। मैं आपको बता रहा हूं कि चूंकि ये सभी जो नाम है ना, ये कुछ फ्रांसीसी नाम है, कुछ स्पेनिश नाम है, कुछ इंग्लिश नाम है, इनका जो हिंदी वर्जन होगा उसमें थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होगा, तो इसको मैनेज करते हुए आप लोग चलना। तो फ्रांको कैटाब्रियन या फ्रैंको कैटाब्रियन क्षेत्र में सम्मिलित हैं उत्तरी स्पेन, दक्षिणी दक्षिण पश्चिम फ्रांस, उपयुक्त दोनों या और अमेरिका। आपको बताना है कि फ्रैंको कैटाब्रियन क्षेत्र में कौन कौन सा क्षेत्र शामिल है। तो दोनों हो जाएगा साथियों, फ्रैंको कैटाब्रियन क्षेत्र में दोनों, ये उत्तरी स्पेन आपका और दक्षिण पश्चिम फ्रांस, तो ये दोनों मिलाकर के क्या बनते हैं? फ्रैंको कैटाब्रियन बनते हैं। क्या बनते हैं? फ्रैंको कैटाब्रियन, ठीक है ना, फ्रैंको कैटाब्रियन बनते हैं, उत्तरी स्पेन और दक्षिण पश्चिमी फ्रांस। अल्तामीरा की खोज कब हुई? अल्तामीरा की खोज कब हुई? अठारह में, 1980 में, 1985 में या 1902 में? ये सभी एडी हैं, एनो डोमिनी।
अल्तामीरा की खोज कब हुई? अल्तामीरा की खोज कब हुई? तो साथियों, आपको पता है कि अल्तामीरा कहाँ पर स्थित है? ये स्पेन में स्थित है। कहाँ पर? स्पेन में स्थित है। और ये जो है, जब तक ग्रेटे चाबेद का खोज नहीं हुआ था, इंडोनेशिया के चित्रों का खोज नहीं हुआ था, तब तक सबसे प्राचीन चित्र अल्टामीरा के ही माने जाते थे। ठीक है ना? अल्टामीरा, यहाँ से जो है आपको महिष के चित्र, ठीक है ना, महिष के चित्र आपको देखने को मिलेंगे। बहुत सारे महिष के चित्र आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है ना। लगभग 150 चित्र आपको यहाँ से प्राप्त होते हैं, जो कि 12000 बीसी के आसपास बने हुए माने जाते हैं, ठीक है ना। अल्तामीरा कहाँ पर स्थित है? स्पेन में स्थित है। ये सवाल कई बार पूछा गया है और फ्रेंको कैटाब्रियन क्षेत्र में भी ये आएगा। तो आपको ये याद रखना है कि फ्रेंको कैटाब्रियन क्षेत्र में स्पेन की कितने जो है गुफाएं हैं और फ्रांस की कितनी गुफाएं हैं, वो आप लोग याद रखना। कई बार सवाल पूछता है तो लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। सही आंसर क्या हो जाएगा? अठारह में। तो अल्तामीरा की खोज कब हुई? अठारह में हुई। बिल्कुल, मारिया सातोला, ठीक है ना, मारिया सातोला, साताओला, साताओला है, साताओला, साताओला नहीं है, ये सूताओला है। मैं बता रहा हूं ना कि नाम में आप लोग कंफ्यूज होंगे क्योंकि ये स्पेनिश और फ्रेंच नाम है, तो थोड़ा सा इसका जो हिंदी वर्जन है ना थोड़ा अलग रहेगा, मात्राएं इधर उधर रहेंगी, तो इसमें आप लोग कंफ्यूज मत होना। अल्तामीरा की खोज कब हुई? अठारह में मारिया सुताओला ने किया था, मारिया सुताओला ने किया था। सुताओला या सातुओला जो भी है आप लोग उसको देख लेना, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं। अल्तामीरा गुफा की खोज किसने की? वही सवाल भी आ गया। अल्तामीरा गुफा की खोज किसने की? मार्सिलोना मातुओला, मारिया सातुओला या मार्सेल रेविडेट या हेनरी ब्रुअल, किसने किया है? अल्तामीरा गुफा की खोज किसने किया है? तो ये जो मार्सिलोना मातुओला साहब है ना, ये एक शौकिया क्या थे, ऐतिहासिक चीजों को खोजने में इनका बड़ा इंटरेस्ट था। एक, एक ये शौकिया पुरातत्वविद थे, हाँ, कोई ऐसा नहीं है कि पेशेवर थे, शौकिया थे। तो ये खोज वगैरह करते थे। तो इनकी बेटी ने, जिसका नाम है मारिया सातुओला, ये आठ वर्ष की बेटी थी इनकी जब इसने जो है इस गुफा को खोजा था। तो हो सकता है कि साथ में गए घूमने, अब पता नहीं क्यों बेटी के नाम पर कर दिया, अपने बेटी का प्रमोशन कर दिया होगा। अब आठ आठ दस वर्ष के बच्चों को क्या पता कि गुफा क्या होता है, पेंटिंग क्या होता है, हैं? लेकिन अब उसका नाम चल रहा है। बाइसन मतलब महिष होता है। हाँ, बारह साल की थी, सॉरी आठ साल नहीं बारह साल।
बारह वर्ष की इनकी बेटी, मारिया। तो बारह वर्ष के बच्चों को क्या पता कि चित्रकला का क्या महत्व है, गुफाओं का क्या महत्व है, उसको तो पता भी नहीं होगा। तो खोजा तो इन्होंने ही था महोदय ने, लेकिन नाम जो है इन्हीं का ही लिया जाता है मारिया का, मारिया सातोला। अल्तामीरा में सर्वाधिक किस रंग का प्रयोग हुआ है? अल्तामीरा में सर्वाधिक किस रंग का प्रयोग हुआ है? नीला, पीला, काला या लाल? अल्तामीरा में सर्वाधिक किस रंग का प्रयोग हुआ है? अल्तामीरा में सर्वाधिक किस रंग का प्रयोग हुआ है? तो लाल रंग का जमकर प्रयोग हुआ है, गेरू रंग का जो है जमकर के प्रयोग हुआ है। गेरू कहिए या लाल कहिए, गेरू भी लिख करके आ सकता है, तो इसलिए आप लोग कंफ्यूज नहीं होंगे। तो स्पेन में जो अधिकतर चित्र मिले हैं उनमें जो रंग रंग किया गया है, रंगा गया है, वो लाल रंग से उसको रंगा गया है और लाल रंग के लिए गेरू का प्रयोग करते थे, लाल रंग के लिए गेरू का प्रयोग करते थे, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल, अल्तामीरा में लगभग कितने चित्र प्राप्त हुए हैं? अल्तामीरा में लगभग कितने चित्र प्राप्त हुए हैं? अभी मैंने इस पर चर्चा भी किया है। विकल्प ये है 160, 150, 1000 या 2000। सही आंसर क्या हो जाएगा? 150। अल्तामीरा में लगभग 150 चित्र प्राप्त हुए हैं। पिंडाल की गुफा कहाँ स्थित है? पिंडाल की गुफा कहाँ स्थित है? फ्रांस में, स्पेन में, इंग्लैंड में, अमेरिका में। पिंडाल की गुफा कहाँ स्थित है? सही जवाब स्पेन। तो पिंडाल की गुफा जो है स्पेन में स्थित है। कहाँ पर? स्पेन में स्थित है। पिंडाल की गुफा स्पेन में स्थित है। यह भी फ्रैंको कैटाब्रियन क्षेत्र का स्पेन वाले पार्ट में है, यानी कि उत्तरी स्पेन का ये भी हिस्सा है, उत्तरी स्पेन का, ठीक है ना। तो स्पेन की दो गुफाएं, अल्तामीरा और पिंडाल। चलिए आगे देखते हैं, पिंडाल से कौन सा प्रसिद्ध चित्र प्राप्त होता है? पिंडाल से कौन सा प्रसिद्ध चित्र प्राप्त होता है? आक्रमणकर्ता महिष, विशालकाय हाथी, शेर या चीता? बताइए आप लोग, पिंडाल से कौन सा प्रसिद्ध चित्र प्राप्त होता है? हाथी के पेट में पान का पत्ता। बिल्कुल, विशालकाय हाथी का एक चित्र वहां से प्राप्त होता है और ये बहुत ही फेमस है, ठीक है ना। जैसे महिष के लिए अल्तामीरा, याद रखना, महिष के लिए अल्तामीरा। आक्रमणकर्ता महिष ये आप पिंडाल में नहीं है। पिंडाल में आपको क्या देखने को मिलेगा? विशालकाय हाथी। ऑप्शन बी यहां पर सही हो जाएगा, विशालकाय हाथी।